आखिर क्यों कंकड पत्तर खाते हैं शत्रमुर्ग आपको एस सुनने के बाद लगता होगा कि ऐसा नहीं होता है आखिर कोई शत्रमुर्ग कंकड पत्तर क्यों खाते होंगे लेकिन दोस्तों एबात सच्छे शत्रमुर्ग के दात नहीं होते है इसलिए वो पट्टानों के सक तुकडों को खाता है पत्तर के तुकडे इसके लिए दात की तरह काम करते हैं दात नव होने की कारण शत्रमुर्ग हर चीज को निगल जाता है और पेट में मुझूद पत्तर इसे पिसने का काम करते हैं